नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से पंचायत चुनाव को लेकर पूरी तैयारियां दमखम के साथ की जा रही है और जल्द ही पंचायत चुनाव के तारीखों का ऐलान होगा, इसको लेकर भी कयास लगाए जा रहे हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि 20 अगस्त के बाद कभी भी पंचायत चुनाव कराए जा सकते हैं, लेकिन इन सब के बीच सवाल ये उठता है कि आखिर बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव कब होंगे, इसकी जानकारी हम आपको विस्तार से देते हैं। बिहार में 20 अगस्त के बाद किसी भी दिन पंचायत चुनाव की घोषणा हो सकती है। पंचायती राज विभाग ने इस बात के संकेत दिए हैं। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव कब होगा, इस पर पंचायती राज विभाग की बैठक चल रही है। फिलहाल इस पर कोई अपडेट नहीं है। बताते चले कि बिहार में मार्च अप्रैल में पंचायत के छह पदों पर चुनाव होना था, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण इसे टाल दिया गया। सूत्रों का कहना है कि पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने जिलों से मतदान का शेड्यूल स्वीकृत करना शुरू कर दिया है। इससे पहले आयोग ने सभी जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पंचायत चुनाव की तैयारियों को लेकर समीक्षा बैठक की। बैठक की अध्यक्षता राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर दीपक प्रसाद ने की। डॉक्टर प्रसाद ने सभी जिलों को आरक्षण से जुड़ी त्रुटियों को एक सप्ताह में दूर करने का निर्देश दिया है। सूत्रों का कहना है कि कुछ जिलों में एक ही नवंबर का ईवीएम एंट्री किया गया है। आयोग ने निर्देश दिए हैं कि उसे संबंधित जिले के साथ बातचीत कर 3 अगस्त के आसपास सही कर ले। इसके साथ ही नगर विकास एवं आवास विभाग द्वारा नवगठित उत्क्रमित व सीमा विस्तारित नगर पालिका के परिवर्तन को पंचायत निर्वाचन नियमावली की सुसंगत नियमों के अनुसार संशोधित करने को कहा गया है। साथ ही उसी के अनुसार मतदाता सूची और मतदान केंद्रों में भी संशोधन करने के निर्देश दिए गए हैं। बैठक में आदर्श मतदान केंद्रों के गठन को लेकर स्थलों को चिन्हित करने के निर्देश भी जिलाधिकारियों को दिए गए हैं। यानी कि जल्द ही पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान हो सकता है। 20 अगस्त एक ऐसी तारीख है जिसके बाद कभी भी पंचायत चुनाव को संपन्न कराने की बात कही जा सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करें पंचायत चुनाव को लेकर तो पहली दफे ऐसा होगा जब ईवीएम के माध्यम से पंचायत चुनाव संपन्न कराए जाएंगे। इसके अलावा बैलेट बॉक्स का भी इस्तेमाल किया जाएगा। इसके साथ साथ बता दें कि बूथों पर जो अधिकारियों की संख्या होगी वो पांच होगी। पीठासीन अधिकारी भी वहां पर मौजूद होंगे। साथ ही साथ प्रत्याशियों के नामों को लेकर भी अब जो रंग है उसकी घोषणा कर दी गई है। हरे, लाल और नीले रंग का इस्तेमाल होगा नामों को लिखने के लिए और उसके बाद ही ईवीएम के साथ जब बैलेट बॉक्स में मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करने जाएंगे तो उनको कोरोना के सभी नियमों का अनिवार्य रूप से पालन करना होगा। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहें News4Nation के साथ। नमस्कार।